अलो फ्रेंड आपके सामने एक और नियू कोश्चन्स आगे और ये कोश्चन्स भी बहुत ही आसान है ज्यादा हाड नहीं है बोला है कि the sum of first 10 term किसका of this ap का क्या होगा मतलब यहां पर s10 की बात कर रहा है ठीक है पूछ रहा है तो आपको पता चल गया कि यहां 10 नंबर की बात हो रही है और इस ap से अगर आप देखोगे तो आपको a मिल रहा है कितना 9-5 D मिल जाएगा क्या हो जाएगा – 2-5-a2-7 यहां – 2 है और यह – 5 प्लस में से माइनस 2 करेंगे 5 में से माइनस 2 को 3 आ जाएगा अब बड़े वाले एक साइन प्लस है तो D की वैल्यू भी मिल गी है अब आपको S10 पता करना है तो पहले तो S10 का फॉर्मुला क्या होता है वो लिखें बार बार लिखें एन अपन्ट 2 ब्रेकेट में 2A प्लस एन माइनस 1 इंटो D ठीक है अब देखिए मुझे चाहिए S10 मतलब एन की जगह मैंने क्या लेका 10 तो यहां पर भी एन की जगह पर 10 डिवाइड बाई 2 ठीक है यहां पर 2A की वैल्यू कितनी है माइनस 5 ठीक है प्लस एन की वैल्यू 10 माइनस 1 और यहां डी की वैल्यू 3 ठीक है चलिए यहां पर आगया 10 डिवाइड बाई 25 यहां आप देखेंगे प्लस माइनस माइनस हो जागा 25 जा तन हो गया यहां बचांगा 9 937 ठीक है अब देखिए फ्लस माइनस सा सब्ट्राक हो जाएंगे होंगे ना तो 27 में से 10 माइनस होगा तो 17 ठीक है और 17 पाइज क्या होता है 85 85 कहां पर भाई फॉस्ट वाला यहां पर है यह राइट कर जाएगा तो ऐसे ही कोश्चन्स हमारे देखने हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद